नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे बंदर को कैसे भगाएं। आपने बहुत ज़्यादा कमेंट किए थे कि बंदर को भगाने के लिए कोई वीडियो बनाइए, तो आज इस वीडियो में आपको 10 तरीके ऐसे बताने वाला हूं जिनको आप अपना कर या जो भी तरीका आपको सबसे आसान लगे उसको ट्राई करके बंदर को बड़े आराम से अपने घरों से, खेतों से, अपने बगीचे से दूर रख सकते हैं। दोस्तों, जो मेरी पिछली वीडियो थी नील गाय को कैसे भगाएँ, आप लोगों ने उस पर बहुत ज़्यादा प्यार दिया, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। उस वीडियो में बहुत सारे कमेंट थे कि आप बंदर को भगाने के पर भी कोई वीडियो बनाइए, तो आज इस वीडियो में आपको वो सब तरीके बताने वाला हूँ जिनको आप अपना कर बिना किसी खर्चे किए हुए बड़े आसानी से बंदर को भगा सकते हैं। दोस्तों, बंदर जो है हनुमान जी का प्रतीक माना जाता है। हनुमान जी का प्रतीक बंदर जो है आपको कई तरह की शैतानियों से अपनी भूख मिटाने के लिए कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से आपको नुकसान भी पहुंचाता है। वो घरेलू नुकसान भी हो सकते हैं या आपके फसलों के, आपके खेतों के भी नुकसान हो सकते हैं। किसान भाई भी बहुत ज़्यादा हमारे परेशान हैं, हमारी फसलों को भी बहुत ज़्यादा बंदर जो है परेशान करते हैं। दोस्तों, कहीं ना कहीं हम इंसानों की ही गलती की वजह से आज इनकी तादाद इतनी देखने के लिए आपको मिलती है। जैसे जैसे वन और जंगल ख़त्म होते जा रहे हैं, कटते जा रहे हैं, जैसे जैसे बसियत आबादी बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे ये बंदर भी आपके शहरों की तरफ, गाँवों की तरफ और साथ ही साथ आपके खेतों की तरफ आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। तो इनको सिर्फ हम डराकर अपने घरों से जो नुकसान करते हैं इनसे दूर रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जिस टॉपिक पर भी आपको वीडियो चाहिए है हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं 10 तरीकों के बारे में। दोस्तों, ये जो 10 तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ ये सुनने में ही भले थोड़े आपको अजीब लगें, लेकिन ये शत प्रतिशत कारगर हैं। आप इनमें से कोई भी तरीका अपना सकते हैं और बंदरों को अपने घर से दूर रख सकते हैं। तो पहले बात करेंगे कि घर से आप लोग कैसे दूर रखें। तो अगर आपकी छत है या आपका कोई भी टेरेस गार्डन है या बगीचा है, तो आप वहाँ पर लंगूर की कोई तस्वीर या लंगूर जैसे दिखने वाला कोई बंदर या गुड्डा रख दीजिए। दोस्तों, जो बंदर होते हैं हमारे लंगूर से सबसे ज़्यादा डरते हैं। ये लंगूर के आसपास नहीं भटकना पसंद करते। अगर आप लोग अपने घर की छत पर कोई भी एक पोस्टर हो, लंगूर का अगर पोस्टर मिल जाए तो पोस्टर दीवार पर चिपका दीजिए, या दोस्तों उसे बैनर वगैरह कोई अगर मिलता है आपको तो उस बैनर पर एक बड़ी सी लंगूर की तस्वीर निकलवा लीजिए और उस तस्वीर को अपनी छत पर रख दीजिए, अपने गार्डन में रख दीजिए, अपने घर के आसपास जहाँ भी आपको बंदर नुकसान पहुँचाते हैं वहाँ पर रख दीजिए। ये तरीका दोस्तों 100% कारगर है, एक बार करके ज़रूर देखिएगा। बात करते हैं दूसरे तरीके की। तो जो दूसरा तरीका है दोस्तों, वो आपको आपके जो घर के बच्चे होते हैं उन पे जो बंदूक होती है, जो खेलने वाली बंदूक होती है जिसमें से आवाज़ भी आती है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नहीं तो जो अभी दिवाली पर जो एक मिसाइल वाली होती है, छोटी सी मिसाइल उसके अंदर डलती है, जो पटाखे छोड़ने वाली बंदूक होती है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों ही बंदूकें दोस्तों, बंदर जब देखता है तो बहुत ज़्यादा डर जाता है और आपके एकदम से आपकी छत पर से ही भाग जाएगा और आपसे बहुत ज़्यादा दूरी बना लेगा।
ये दूसरा तरीका हो गया। अब बात करते हैं तीसरे तरीके की। तो तीसरे तरीके में दोस्तों, जैसे कि अगर आपके घर पर डिश एंटीना वगैरह लगे होते हैं तो उसमें भी क्या करता है, बंदर जो है डिश एंटीना आपका बार बार हिला देता है। तो उस परिस्थिति में आपको क्या करना चाहिए? तो उस परिस्थिति में आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको पुराना ग्रीस या मोबिल किसी बाइक वाले की दुकान से ले लेना है और उसको मोबिल को ग्रीस को मिलाकर उस तेल को आपकी जो डिश एंटीना के जो तार वगैरह है या स्टैंड वगैरह है आपको उस पर अच्छे से लगा देना है। लगाने के बाद में जो दोस्तों आपका जो डिश एंटीना है वो बंदर से बिल्कुल सुरक्षित हो चुका है। बंदर उसको छुएगा तो ज़रूर, लेकिन उसको ना तो हिलाएगा और ना ही कुछ करेगा। उसको छूने के बाद बिल्कुल दूर हट जाएगा, क्योंकि उसके हाथ पर ग्रीस और कालापन लगने की वजह से वो आपकी जो एंटीना या डिश वगैरह है वो उससे पसंद ही नहीं करेगा <clears throat> फिर आपकी डिश के पास आना। बात करते हैं चौथे तरीके के बारे में दोस्तों। जो चौथा तरीका है दोस्तों वो है लेज़र लाइट। लेज़र लाइट से भी जो है हमारे बंदर बहुत ज़्यादा डरते हैं और बहुत ही जल्दी दूर भागते हैं। लेकिन यहाँ पे जो आपको लेज़र लाइट लेनी है वो जो छोटी बुनकी की आती है लाल वाली, वो आपको नहीं लेनी है। ये लेज़र लाइट आपको ऑनलाइन मिलेगी अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पर। इसकी कीमत की अगर हम बात करें तो 500 से 600 रुपये के बीच आपको ये कहीं ना कहीं मार्केट में मिल सकती है और ऑनलाइन भी आप इसको मंगा सकते हैं। ये ग्रीन वाली जो लेज़र लाइट आती है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आप लेज़र लाइट बंदर के मारते हैं, दिन में भी ये बहुत ज़्यादा चमकती है, बंदर के आसपास भी दिखती है, तो बंदर इस लेज़र लाइट से दूर चला जाता है। बंदर को ये शक होता है कि उस पर कोई निशाना लगा रहा है या कोई बंदूक दाग रहा है, इस वजह से वो बंदर बिल्कुल दूर भाग जाता है। ये हो गया दोस्तों चौथा तरीका। बात करते हैं पांचवें तरीके के बारे में। तो पांचवें तरीके में दोस्तों आपको मैं बता दूं, आप लोग अपने घर पर कोई भी पेट पाल सकते हैं, कुत्ता पाल सकते हैं। कुत्ता पालने से भी आपके जो घर है वो बिल्कुल सुरक्षित होने वाला है। जिस घर में दोस्तों आपको कुत्ता देखने के लिए मिलेगा, बंदर वहाँ पर कम ही ठहरना पसंद करते हैं। ना तो वो आपकी छत पर कोई नुकसान पहुँचाएंगे, ना ही वो आपकी छत पर उतरेंगे, ना ही आपके घर पर कोई भी घरेलू नुकसान आपको पहुँचाएंगे। तो अगर आप कुत्ता पालने के लिए सक्षम हैं तो आप कुत्ता भी पाल सकते हैं बंदर को भगाने के लिए। <clears throat> अब बात कर लेते हैं दोस्तों थोड़े मजबूत और टिकाऊ तरीके के बारे में। तो जो टिकाऊ तरीका होने वाला है वो आपका होने वाला है दोस्तों फेंसिंग। फेंसिंग आप लोग अपनी छत पर लगवा सकते हैं। फेंसिंग में आप लोग झटका मशीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। झटका मशीन दोस्तों आपको घर के लिए, घरेलू पर्पज़ के लिए मात्र एक से डेढ़ हज़ार रुपये की बड़ी आसानी से मिल जाएगी। आप लोग ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। और ये सेटअप करवाने के बाद में आप लोग बंदर से कई सालों तक जो है अपने घर को सुरक्षित कर सकते हैं, अपनी छत को, अपने गार्डन को सुरक्षित कर सकते हैं। फेंसिंग मशीन, यही फेंसिंग मशीन आप लोग खेतों में भी लगा सकते हैं और बहुत ही शानदार जो है रिजल्ट ले सकते हैं। खेतों के खर्चे की अगर हम बात कर लें तो लगभग 10 से बीस हज़ार तक का खर्चा फेंसिंग मशीन में और झटका मशीन में आपको आता ही आता है दोस्तों। ये मशीन आपको एक बार लगवाने के बाद में लगभग 10 से 15-20 सालों तक आप लोग बिल्कुल फ्री होने वाले हैं। बंदर के साथ साथ अन्य जो आपके जंगली जानवर होते हैं, आवारा पशु होते हैं जो आपकी फसल को नुकसान पहुंचाते हैं, चाहे वो नील गाय हो, चाहे वो जंगली गाय हो या कोई भी आपकी गाय हो या बिजार वगैरह जो शिकायत आपको देखने के लिए मिलती है, इन सबसे भी आप अपनी फसल को सुरक्षित कर लेंगे। <clears throat> अब बात करते हैं दोस्तों सातवें तरीके के बारे में। तो जो सातवां तरीका है उसमें आप लोग क्या करिए दोस्तों, अंडे को और सर्फ का एक घोल बना लीजिए। एक अंडा और सर्फ का एक दो बाल्टी ले लीजिए, उसके अंदर पानी में एक अंडा और सर्फ का घोल बना लीजिए और साथ ही साथ उसके अंदर सड़े आपको संतरे के छिक्कर जो छिलके होते हैं या नींबू सड़े हुए जो आपके बच जाते हैं या पुराने नींबू आप लोग उसके अंदर डालकर और उसको सात से आठ दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। जब वो बिल्कुल एक तरीके से सड़ जाएगा वो पानी, उसके बाद में अपने खेतों के चारों तरफ दोस्तों उस पानी को डाल दीजिए। इसकी जो गंध होने वाली है वो गंध की वजह से जो बंदर हैं, बंदर को खट्टी चीज़ें और खट्टी गंध बिल्कुल दोस्तों पसंद नहीं होती है। इसकी वजह से एक गंध उत्पन्न होगी जो बंदरों को काफ़ी दूर तक जाने वाली है, तो वो बंदर आपके खेत के आसपास और आपके खेत को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, आपके खेत में नहीं घुसेंगे। तो ये तरीका भी आप लोग अपने खेत में अपना सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों आठवें तरीके के बारे में। जो आठवां तरीका है दोस्तों, आप लोग अपने घर पर और अपने खेतों में दोनों जगह अपना सकते हैं, वो है भालू का पुतला। आप लोग भालू का एक तरीके से या तो मुंह मुंह जो है दोस्तों बना लीजिए किसी तरीके से, या मार्केट से ऑनलाइन मंगा लीजिए, या कहीं ना कहीं जहाँ पर आपको कॉस्ट्यूम मिलती है एक तरीके से, वहाँ से भी आप लोग भालू का मुंह ले लीजिए और उस भालू के मुंह को एक पुतले के सर के ऊपर लगा दीजिए, जैसा आप लोग खेतों में लगाते हैं, या आपने आप छत पर रख दीजिए। दोस्तों ये तरीका भी बड़ा कारगर होने वाला है। इस तरीके से भी भालू जो है बंदर को बहुत ज़्यादा डराता है और जहाँ भी भालू होगा एक तरीके से बहुत ज़्यादा डरावना बंदर को लगेगा और बंदर वहाँ से बिल्कुल गायब होने वाले हैं। वो आपके ना तो छत को नुकसान पहुँचाएंगे, ना आपके घर पे लगे पेड़ पौधों को नुकसान पहुँचाएंगे और ना ही आपके घर पर आना पसंद करेंगे। बात करते हैं नवे तरीके के बारे में। तो नवा तरीका भी दोस्तों कुछ ऐसा ही है। अगर आप घर पर ही करना चाहते हैं तो आप जो प्लास्टिक के रबर वाले जो सांप मिलते हैं, जो ऑनलाइन भी मिल जाएंगे आपको या किसी भी मेले वगैरह में आपको मिल जाएंगे, वो जो प्लास्टिक के सांप होते हैं दोस्तों, आप उनको अपने घरों पर रस्सियों वगैरह पर टांग दीजिए या किसी भी जगह पर रख दीजिए दीवार वगैरह पर, तो वहाँ पर भी जो बंदर है आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा। बंदर सांप से बहुत ज़्यादा डरता है, तो आप सांप का इस्तेमाल कर सकते हैं, रबर के सांप का। बात करते हैं दसवें तरीके के बारे में। तो दसवां तरीका है दोस्तों, वो है गंधस पटास वाली, जो आप लोग दिवाली पर हथौड़ी से बम फोड़ते हैं, आप लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही बंदर अगर आपको देखने के लिए मिल रहे हैं या आते हैं तो आप गंधस पटास जो है छोड़ सकते हैं और वो हथौड़ी से फोड़ सकते हैं, जिससे सारे बंदर जो है वहाँ पर नहीं रुकेंगे और भाग जाएंगे वहाँ से। तो ये दस तरीकों में से कोई भी आप एक तरीका जो भी आपको आसान लगे, जो भी आपको सस्ता लगे, वो आप अपना सकते हैं और बंदरों को जो है अपने घर से सुरक्षित कर सकते हैं। दोस्तों बहुत सारे संस्थाएं इस पर काम कर रही हैं। कई ग्रामों से क्या करते हैं लोग, बंदरों को पकड़ लेते हैं और एक पिंजरे में डालकर कई अन्य जो जगह जैसे वन वगैरह होते हैं वहाँ पर छोड़ आते हैं। इससे आपके गांव में, आपके शहरों में बंदर कम हो सकते हैं।
तो इन लोगों से कैसे कांटेक्ट करा जाए, तो मैं यहाँ पर स्क्रीन पर नंबर दे रहा हूँ, आप इन स्क्रीन के नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और अपने घर के जो भी बंदर या आपके मोहल्ले में जो भी बंदर हैं, आपके गांव में कुछ ज़्यादा ही बंदर हैं, तो आप लोग इनसे कांटेक्ट कर कर इनको बुला सकते हैं और अपने जो भी ग्राम के बंदर हैं उनको पकड़वा कर छुड़वा सकते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।